तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करें poco x3 की। तो सबसे पहले हम इसके स्पेक्स की ज़रा बात कर लेते हैं। तो स्पेक्स के अंदर जो हमें डिस्प्ले का साइज़ मिलता है वो मिलता है हमें 6.67 इंच का। और अगर हम इसकी, इसकी स्क्रीन की रेजोल्यूशन की बात करते हैं तो यहाँ पे हमें फुल एच डी प्लस की रेजोल्यूशन मिलती है, यानी कि ten eighty by twenty four hundred की स्क्रीन रेजोल्यूशन मिलती है। और इसके अलावा जो हमें इसमें रिफ्रेश रेट मिलता है वो अच्छा मिलता है, यानी कि हमें इसमें 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट तब मिलता है जब हम कोई गेम्स वगैरह खेल रहे हो, अदरवाइज आपका फ़ोन जो है वो 60 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट पे चलेगा। और इसका फ़ायदा ये होगा कि इसमें आपकी बैटरी जो है वो आमतौर पे कम इस्तेमाल होगी। इसके अलावा अगर हम इसमें टच सैम्पलिंग की बात करें तो हमें यहाँ पे 240 हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग मिलता है और ये चीज़ आपकी गेमिंग की परफॉर्मेंस के लिए काफ़ी बेहतर है। इसके अलावा अगर हम इसमें ब्राइटनेस की बात करें तो हमें इसमें 450 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। तो ब्राइटनेस के हवाले से भी ये सेट काफ़ी अच्छा होगा आपको। अगर आप धूप वगैरह में सेट को इस्तेमाल करें तो आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अगर अब हम इसमें कैमरा की बात करें तो यहाँ पे हमें चार कैमरा बैक साइड पे मिलते हैं और साथ में दो एलईडी फ्लैश मिलते हैं। तो मेन कैमरा जो है वो कैमरा है इसका 64 मेगापिक्सल के साथ वाइड एंगल, जिसमें हमें 1.9 का अपर्चर मिलता है और साथ में हमें एक 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है 2.2 के अपर्चर के साथ, और साथ में हमें एक डेप्थ सेंसर मिलता है 2 मेगापिक्सल का और साथ में माइक्रो लेंस एक मिलता है 2 मेगापिक्सल का। और अगर हम इसमें वीडियोस की बात करें तो आप इसमें 4K की वीडियो बना सकते हैं 30 फ्रेम्स पर सेकंड के साथ, और साथ में आप इसमें फुल एच डी यानी कि 1080 की वीडियो बना सकते हैं 60 फ्रेम पर सेकंड के साथ। और साथ में अगर आप 720 के ऊपर वीडियो बनाते हैं तो यहाँ पे आप 960 फ्रेम्स के साथ वीडियो बना सकते हैं। इसके अलावा अगर हम इसके फ्रंट कैमरा की बात करें तो यहाँ पे पंच होल मिलता है आपको 20 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल 2.2 के अपर्चर के साथ, और इसमें भी आप 1080 की वीडियो बना सकते हैं। और अगर हम इसमें मेमोरी की बात करें तो यहाँ पे जो हमें मेमोरी मिलती है वो मिलती है सिक्सटी फोर जी बी और साथ में हमें सिक्स जी बी की रैम मिलती है। और एक और वेरिएंट आपको उसमें मिलेगा वन ट्वेंटी एट जी बी का सेम सिक्स जी बी की रैम के साथ। और अगर हम इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे हमें एंड्रॉइड 10 मिलता है मी you आई 12 के साथ। और साथ में अगर हम इसमें चिपसेट की बात करें तो यहाँ पे हमें स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी टू जी का चिपसेट मिलता है 8 नैनोमीटर के ट्रांजिस्टर के साथ, और साथ में हमें जीपीयू मिलता है एड्रीनो का 618। तो 618 एक अपर मिड रेंज का जीपीयू है, यानी कि अगर आपका इसमें प्रोसेसर अच्छा होगा तो ये ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा। और इसके अलावा सेट के अंदर लिक्विड कूल टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया गया है और उसके अंदर काफ़ी लेयर्स बनाई गई हैं जिससे आपका सेट जो है वो काफ़ी कूल रहे। और बेसिकली इसकी वजह यह है कि ये सेट जो है ये ऐसे लोगों को ध्यान में रख के बनाया गया है जो गेम्स वगैरह खेलते हैं। और इसके अलावा अगर हम इस सेट में कलर्स की बात करें तो उसमें हमें कोबाल्ट ब्लू कलर मिलता है और साथ में शेडो ग्रे मिलता है। और इसके अलावा जो हमें इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है वो राइट साइड के ऊपर मिलता है और इसके साथ हमें इसमें मिलती है बैटरी पाँच हज़ार एक सौ साठ एम एच की। और अगर हम इसमें चार्जिंग की बात करें तो हमें इसमें फास्ट चार्जिंग मिलती है 33 वाट्स के साथ, यानी कि आपका सेट जो है वो 62% तक चार्ज होगा 30 मिनट्स के अंदर। तो चार्जिंग के हवाले से भी ये सेट अच्छा है। और इसके अलावा अगर हम इस सेट को देखते हैं तो इस सेट को गेमिंग के लिहाज से बनाया गया कि अगर आप गेम वगैरह खेलते हैं तो ये सेट आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि इसके अंदर एक तो लिक्विड कूल की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है और उसके अलावा जो इसके अंदर जो चिपसेट इस्तेमाल किया गया है और जो इसके अंदर ग्राफिक कार्ड इस्तेमाल किया गया है वो भी इसी टाइप का है जिसमें आपको गेम्स वगैरह खेलने के अंदर आसानी रहेगी। इसके अलावा इसकी टच सैम्पलिंग जो है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है, यानी कि इसमें आपको टू फोर्टी एट्स की टच सैम्पलिंग मिलती है। तो अगर आप गेम्स वगैरह खेलते हैं तो ये सेट आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। अब ये सेट जो है ये तकरीबन पाकिस्तान के अंदर पंद्रह से बीस दिन के अंदर आ जाएगा और इस सेट की प्राइस तकरीबन साठ से पैंसठ हज़ार रुपये के बीच में होगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक कर दें। अगर आप टेक को अगर आपको टेक्नोलॉजी के अंदर इंटरेस्ट है और आप इस तरह की मजीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल IT ki TIps को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।